नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और आज एक नया टॉपिक है जिसके बारे में काफी कंफ्यूजन रहता है कि जब भी हमारे पास कोई कुंडली आती है तो हम उसमें क्या देखें, मतलब पहले पहल हमें क्या देखना चाहिए कुंडली के अंदर जिससे कि हम कुंडली का ओवरऑल आइडिया लगा सकें। ये देखना बहुत जरूरी है। ठीक है, जो क्लाइंट आता है उसका अपना एक प्रश्न होता है, वो विवाह के बारे में पूछ सकता है, संतान के बारे में पूछ सकता है, लेकिन अपना भी एक ये जरूरी है कि ये कुंडली देखते वक्त हम लोगों को क्या-क्या चीजें ध्यान में डाल लेनी चाहिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि हमको लगन की राशि देखनी बहुत जरूरी है, क्योंकि लगन राशि से हम लोग को मालूम चलता है कि उस बंदे की कैरेक्टरिस्टिक कैसी है। तुला राशि वाले की तुला लगन अलग की वालों की अलग होती है, मेष लगन वालों की अलग होती है, सिंह लगन वालों की बहुत, जिसे कहते हैं लिव लाइफ किंग साइज, इस तरह की कैरेक्टरिस्टिक होती है। तो हर लगन वाले की कैरेक्टरिस्टिक अलग अलग है। तो यहाँ से आप आइडिया लगा सकते हैं लगन देख के कि भाई वो कैसा होगा और हर लगन की क्या कैरेक्टरिस्टिक होती है। उसके लिए मैं आपके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिसमें आपको सब चीजों का आइडिया लग जाएगा। दूसरी चीज चंद्र राशि दे। चंद्र राशि बहुत इंपॉर्टेंट है। चंद्र राशि के अंदर आपको चेक करना है कि चंद्रमा किस राशि में है, तो वो राशि का भी फर्क आदमी की पर्सनैलिटी और कैरेक्टरिस्टिक पे पड़ता है, वो चीज भी आपको याद रखनी जरूरी है। और तीसरी चीज ये है कि सूर्य को जरूर देख लेना चाहिए कि सूर्य मजबूत है या नहीं कुंडली के अंदर, क्योंकि कुंडली में अगर सूर्य मजबूत हो तो ऐसे इंसान में आत्मविश्वास काफी अच्छा होता है। और अगर सूर्य कमजोर हो कुंडली के अंदर, बुरे ग्रहों के साथ बैठा हो, पाप ग्रहों के साथ बैठा हो, पाप ग्रहों से ग्रस्त हो या छठे आठवें बारहवें भाव में बैठा हो, तो ऐसे केस में प्रॉब्लम क्या रहेगी कि उसका आत्मविश्वास अच्छा नहीं रहेगा, जिसके अंदर उसके प्रॉब्लम आती रहेगी। तो ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो जाती है, इसलिए सूर्य को देखना बहुत जरूरी है, चंद्र को देखना बहुत जरूरी है। चंद्र राशि तो हमने देखी, आप चंद्र को देखिए। चंद्रमा भी पीड़ित नहीं होना चाहिए। अगर चंद्रमा पाप ग्रहों के प्रभाव में है, चंद्रमा पाप ग्रहों से ग्रस्त है, छठे आठवें बारहवें भाव में बैठा हुआ है चंद्रमा, तो ऐसे आदमी की मानसिक स्थिति अच्छी नहीं रहेगी, उसको कोई ना कोई मेंटल स्ट्रेस वगैरह रहेंगी, तो वो चीज देखनी भी बहुत आवश्यक है। तो हमने लगन देखा, चंद्र देखा, चंद्र राशि देखी, लगन राशि देखी और सूर्य देखा। तो ये सब चीजें हमको देखनी बहुत आवश्यक है। इसके ऊपर सबसे एक इंपॉर्टेंट होती है जन्मकालीन दशा। जन्मकालीन दशा ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, चैप्टर भी है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है। इसके ऊपर मैं कोई डिटेल में वीडियो आपके लिए बनाऊंगा, लेकिन आप कभी इस चीज को आजमा के देखिए, आपको 110% रिजल्ट सही मिलेगा। किसी इंसान की जन्म की दशा कैसी रही है, क्या जन्म के समय उसको छठे आठवें बारहवें भावों की दशा मिली, उसको जन्म के समय कैसे भावों की दशा मिली, इसके ऊपर उसका पूरा जीवन निर्भर करता है। अगर किसी इंसान को जन्म के समय छठे आठवें या बारहवें भाव के में बैठे ग्रह की दशा मिलती है, तो ऐसे केस में वो इंसान जीवन भर, चाहे दशा कोई और अच्छी क्यों ना आ जाए, त्रिकोण की दशा ना आ जाए, भले ही लाभ भाव में बैठे ग्रह की दशा ना आए, उसके बावजूद भी वो पूरी तरह से प्रोग्रेस नहीं कर। कैरियर में भी उसको दिक्कत होती रहती है, चाहे दशा कितनी अच्छी चल रही है। हो सकता है कि दशा बाद में बहुत अच्छी चल रही हो आपकी, लेकिन अगर जन्मकालीन दशा खराब है तो उस केस में उतना एंजॉय आप नहीं कर पाते जो आपको एंजॉय करना चाहिए था अच्छी दशा। लेकिन इसके विपरीत अगर जन्मकालीन दशा आपकी अच्छी है, बहुत अच्छी है, त्रिकोण में बैठे हुए ग्रहों की है, केंद्र में बैठे ग्रहों की है, लाभ भाव में बैठे ग्रहों की दशा है, तो ऐसे केस में आप अगर कोई दशा आपकी अच्छी नहीं भी है चल रही है उस समय किसी समय, तो उस समय भी उतना नुकसान आपको नहीं होगा क्योंकि आपकी जन्म की समय की दशा बहुत है। तो इसलिए जन्मकालीन दशा को देखना अत्यंत अनिवार्य है। फिर यह भी देखना जरूरी है कि जिस ग्रह की दशा चल रही है उसका गोचर में क्या प्रभाव, गोचर में कैसा है। आप गोचर भी देखते हैं अलग अलग तरीके से, लगन से देखते हैं, चंद्रमा से देखते हैं, वो भी देखते हैं। तो आप चंद्र राशि से गोचर लगा के देख सकते हैं जन्मकालीन चंद्रमा आपका कहाँ किस राशि में बैठा है और उससे डिफरेंट ग्रह आपके कहाँ गोचर कर रहे हैं। अंतरदशानाथ आपका जन्मकालीन राशि से कहाँ गोचर कर रहा है। आपको मालूम है कि जन्मकालीन राशि से बृहस्पति का गोचर दो, पांच, सात, नौ, ग्यारह भावों में अच्छा होता है। जन्मकालीन राशि से सूर्य का गोचर तीन, छह, दस, ग्यारह भावों में अच्छा होता है। जन्मकालीन राशि से मंगल का गोचर तीसरे, छठे और ग्यारहवें भाव में अच्छा होता है। तो ये तो अष्टक वर्ग में दिया हुआ है, आप कहीं भी फल दीपिका वगैरह किताब में पढ़ सकते हैं कि किसका गोचर अच्छा होता है। इस पे वीडियो भी मेरी काफी बनी हुई है, आप उनको देख सकते हैं। चंद्र से गोचर, तो जन्मकालीन चंद्रमा से गोचर भी देख लीजिए अंतरदशानाथ का। अगर वो गोचर उसका ठीक नहीं है तो आपको काम भले ही आपके बन जाए लेकिन आपको मानसिक शांति नहीं मिले। जैसे अच्छी दशा हो, सब कुछ बहुत बढ़िया है, प्रमोशन के आपके चांसेस हैं, तो प्रमोशन तो आपका हो जाएगा दशा में, लेकिन अगर आपका अंतरदशा का गोचर अच्छा नहीं है तो प्रमोशन की उतनी खुशी नहीं होगी। हो सकता है आपका ट्रांसफर हो जाए और ऐसी जगह ट्रांसफर हो जाए जहां आप चाहते ना हो। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि आपकी अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा, चूंकि रिजल्ट देने वाली यही दो दशाएं, इनका गोचर देखना जन्मकालीन चंद्रमा से अत्यंत आवश्यक है कि आपकी कुंडली में चंद्रमा कहाँ बैठा था उसको लगन बना लीजिए और फिर अंतरदशा का, प्रत्यंतर दशा का गोचर देखिए कहाँ है, चल क्या गोचर उनका सही है या उनका गोचर सही, ये चीज आपको ध्यान में दे। किस उम्र में कौन सी महादशा चल रही है। देखिए महादशा के बारे में हमने आपको पहले ही बताया कि महादशा इंसान की प्रकृति को चेंज कर। सूर्य की महादशा अगर सूर्य स्ट्रांग हो तो आदमी के अंदर डिसिप्लिन लाती है, थोड़ा गुस्सा भी लाती है, थोड़ा अहंकार भी लाती है, लेकिन डिसिप्लिन लेकर आती है, अनुशासन लेकर आती है, क्योंकि सूर्य डिसिप्लिन का कारक है। ईमानदारी लेके आती है, क्योंकि सूर्य ईमानदारी का कारक है। अच्छा स्वास्थ्य लेके आती है, सूर्य स्वास्थ्य का कारक। तो सूर्य जिन जिन चीजों का कारक है वो चीजें जन्मकालीन आपका जिस उम्र में वो महादशा चलेगी वो प्रकृति में आपके उस तरह की हो जाएगी। शनि की महादशा है और शनि की प्रकृति क्या है, दुख देने, आलस्य। लेकिन अगर शनि स्ट्रांग है तो आप बहुत हार्ड वर्किंग होंगे। अगर शनि कुंडली में आपकी कमजोर है तो उस केस में आपके अंदर आलस्य बहुत आ जाएगा। तो आपकी प्रकृति को चेंज करेंगी महादशा, आपको फल नहीं देती, फल देती है अंतरदशा और प्रत्यंतर दशा। और अगर आपकी प्रकृति ही आलस भरी हो गई, शनि की महादशा है मान लीजिए, और शनि की महादशा शनि आपका इतना अच्छा मजबूत नहीं है, तो उस केस में आपके अंदर एक आलस्य रहेगा, काम रुकावट से होते रहेंगे आपके, ढंग से काम नहीं बन पाएंगे। तो उस केस में कोई अच्छी दशा भी हो, अंतरदशा भी हो, प्रत्यंतर दशा भी हो, तो उसका रिजल्ट आप ढंग से ले नहीं पाएंगे, क्योंकि आपके अंदर आलस से भरा हुआ है, आपके काम रुक रुक के होते हैं, शनि की महादशा चल रही है, अच्छे रिजल्ट तो मिलेंगे आपको, उसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन आप उन रिजल्ट्स को एंजॉय नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपकी प्रकृति उस तरह से बन। तो बहुत जरूरी है, कई बार क्या होता है कि हमें बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं लेकिन हम लोग किसी न किसी वजह से उदास होते हैं, तो उन रिजल्ट को एंजॉय नहीं करते। तो यही चीज है कि महादशा अगर आपकी अच्छी नहीं है और अंतरदशा आपको अच्छी मिल गई तो आप उस रिजल्ट को एंजॉय नहीं कर पाते, उस चीज को देखनी ढंग से एंजॉय नहीं। तो ये चीज भी बहुत है, तो ये भी देखना बहुत जरूरी है कि महादशा कौन सी है और किस उम्र में। कि कुंडली के अंदर सबसे बड़ी चीज होती है कि देश काल परिस्थिति के हिसाब से आपको चीज देखनी होती है, तो इसलिए ये भी देखना बहुत जरूरी है कि जो महादशा मिली है ये किस उम्र में मिली है। अब शुक्र की महादशा, शुक्र की महादशा इंसान को थोड़ा रंगीन बनाती है, उसके अंदर कामनाएं पैदा कर, शुक्र की दशा विवाह की कामना पैदा कर, शुक्र की दशा लग्जरी की कामना पैदा, शुक्र की दशा लव अफेयर की कामनाएं पैदा कर। अब यही दशा अगर किसी नवयुवक को आती तो उस केस में हम लोग कह सकते हैं कि उसकी प्रकृति में ऐसी चीज हो सकती है कि वो इन चीजों में पड़ सकता है, तो उसको संभालने की जरूरत है और उस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। उसकी प्रकृति इस तरह की हो जाती है। ये सब चीजें हम लोगों को बहुत ध्यान देने देते हैं कि महादशा किस चीज की है जो कि इंसान की प्रकृति को चेंज। तीनों त्रिकोण, तीनों त्रिकोण जरूर देख, पहला, पांचवा, नवा भाव, तीन में से दो त्रिकोण भी आपके अगर अच्छे हैं, मतलब दो त्रिकोण पे आपके शुभ प्रभाव है और कोई पाप ग्रह नहीं बैठा है, पाप ग्रहों की दृष्टि नहीं है, तो उस केस में आपकी कुंडली अच्छी कुंडली मानी जाएगी और आप सफलता प्राप्त करें। तो ये भी देखना बहुत आवश्यक है। अभी आप, अभी हम लोग प्रत्यंतर दशा अंतर्दशा पे नहीं पहुंचे हैं कि भैया वो किसकी चल रही है, कैसी चल रही है, वो नहीं पहुंचे। हम तो अभी कुंडली में चंद्र राशि, चंद्र लग्न राशि, चंद्र को देख रहे हैं, सूर्य देख रहे हैं, उसके अलावा हम तीनों त्रिकोण देख रहे हैं कि किसका त्रिकोण कैसे हैं इसके, कि तीन में से दो त्रिकोण अच्छे हैं या एक त्रिकोण अच्छा है या तीनों के तीनों त्रिकोण बहुत अच्छे हैं। आगे जब आपको मैं बताऊंगा कि आईएएस वगैरह के लिए एग्जाम के लिए अगर तीनों त्रिकोण बहुत अच्छे हों और गुरु सूर्य अच्छे हों तो उस केस में आदमी आईएएस के एग्जाम पास करता है, सब कुछ करता है। वो सब चीजें आपको मिलेंगी आगे धीरे धीरे जब मैं आगे बढ़ूंगा इसके अंदर। अभी तो मोटा मोटा मैं आपको बता रहा हूँ कि कुंडली देखते हुए क्या देखें। एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट देखिए, जितने भी रिजल्ट अंतरदशा के, प्रत्यंतर दशा के, वो किसको मिले? वो आपको मिले, जिसकी पत्रिका है उसको मिले, यानी लगन को मिलने हैं। लगन जो है बेसिकली आप स्वयं आप, आप तो लग्नेश का और अंतरदशानाथ का एक्सिस जरूर देखना चाहिए, डी वन पत्रिका में, डी नाइन पत्रिका में और गोचर के लग्नेश और अंतरदशानाथ एक दूसरे से कौन से भाव में बैठे हैं, क्या उनका एक्सिस तीन ग्यारह है, क्या एक्सिस उनका छह आठ है, क्या उनका एक्सिस पांच नौ। और ये आपको डी वन चार्ट में भी देखना है, डी नाइन चार्ट के अंदर भी देखना है, नवांश चार्ट के अंदर। और आपको साथ में अगर आप पुत्र के बारे में, संतान के बारे में देख रहे हैं तो सप्तांश चार्ट में भी देखना है, कर्म के बारे में देख रहे हैं तो डी टेन के बारे में भी देखना है आपको, डी टेन के अंदर भी आपको इस तरीके से, और गोचर के अंदर देखना है। तो अगर लग्नेश और अंतरदशा का एक्सिस डी वन चार्ट में भी छह आठ का हो और नवांश में भी छह आठ का हो और गोचर में भी छह आठ का हो, तो समझिए बहुत बुरी दशा है आपके लिए। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है देखनी, तो एक नजर इस पे जरूर डाल लीजिए पत्रिका देख। इसके बाद ये भी ध्यान देखिए कि दशा पे एकदम हम लोग जंप नहीं करेंगे, ये देखेंगे कि गुरु की दशा अगर चल रही है तो गुरु की दशा छठी तो नहीं है। जन्म काल जब से इंसान पैदा हुआ है तब से गुरु की दशा छठी नहीं, छठे नंबर की तो नहीं है, ये ध्यान देना चाहिए। क्योंकि गुरु की छठी दशा और मंगल और राहु की पांचवी दशा और शनि की चौथी दशा हमेशा कष्टकारक होती है, चाहे वो कितने अच्छे भाग में क्यों ना हो, वो कष्टकारक। आप इस सिद्धांत को फल दीपिका में पढ़ सकते हैं। फल दीपिका में बहुत स्वच्छ शब्दों में इसके बारे में लिखा हो कि गुरु की छठी दशा जन्म काल से, जो जन्म काल से दशा चली है वहां से आप काउंट कीजिए, अगर गुरु की दशा आपकी चल रही है और वो छठी दशा है तो वो आपके लिए नुकसानदायक होगी। अगर आपकी राहु या मंगल की दशा चल रही है और वो पांचवी दशा है तो वो आपके लिए नुकसानदायक होगी, और आपकी शनि की दशा चल रही है वो आपकी चौथी दशा है तो वो आपके लिए नुकसान। तो ये मोटी चीज भी आपको ध्यान अवश्य। तो ये कुछ पॉइंट्स मैंने आपको बताए, धीरे धीरे इसी पे सीरीज में कुछ और पॉइंट्स मैं आपको आपको आगे बताता रहूंगा कि कुंडली देखते हुए हमें क्या क्या देखना है और किस किस तरह से देख। तो आशा करता हूं आपको ये समझ में आया होगा। समझ में आए तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आपके लाइक करने से हिम्मत मिलती है, मोटिवेशन मिलता है। और इसके अलावा हम नवंबर के month, second week of November से एडवांस astrology की क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो जो लोग भी एडवांस astrology सीखना चाहते हैं वो दिए गए नंबर पे संपर्क। धन्यवाद। जय।